नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार और आप देख रहे हैं Comics Pitara चैनल को। दोस्तों, हम लोग Comics पढ़ रहे थे Bachana muskil, जो कि कोबी और भेड़िया के Comics है। इसका पहला पार्ट मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है। पहले पार्ट में मैंने इस Comics को चौदह पेज तक खत्म कर दिया था। अब इस पार्ट में इसकी आगे की कहानी को शुरू करते हैं। फूजो के हाथ में उसी वक्त नजर आया स्फटिक। अरे, स्फटिक लाल हो गया। फूजो के मस्तिष्क में आंधिया सी चलने लगी। ओह, तो इसका मतलब रक्त पिशाच कोबी के अंदर है। मुझे पहले ही समझ जाना चाहिए था कि कोबी द्वारा गुफा टूटते ही पिशाच उसमें समा गया होगा। जरूर तब तब भी कोबी कहीं आसपास होगा जब मैंने मंडी के कारण स्फटिक को लाल हुआ मान लिया। रुक जाओ, मैं कहती हूँ रुक जाओ। कोबी पर यह पागलपन उस पिशाच के कारण और बढ़ सकता है, क्योंकि वो अंदर ही अंदर इसका रक्त चूस रहा होगा। इससे कोबी को बेचैनी हो रही होगी, इसे फौरन बेहोश करना होगा। अच्छा हुआ मैं डॉट लेकर चला था। खच, आ! कोबी धम से बेहोश होकर गिर गया। भेड़िया, रक्त पिशाच इसके अंदर है, ये देखो स्फटिक लाल हो गया। हकीकत जानकर जेन जैसी भूत सी बनी खड़ी रह गई। फिर इसे जिंदा रखने के लिए रक्त पिलाना पड़ेगा और रक्त मिलेगा नहीं तो तो क्या ये? नहीं नहीं बाबा, ऐसा नहीं हो सकता। कोई भी मौत कोबी को नहीं मार सकती। फिर उस रक्त पिशाच की क्या मजाल। बाबा, कोबी को मैं अपना खून देखकर खून देकर जिंदा रखूंगी। अगर ऐसा करोगी तो जंगल में कितने लोग कोबी की खून की प्यास के शिकार हो जाएंगे, ये नरभक्षी बन जाएगा। तब उस सब की जिम्मेदार तुम होंगी। अगर तीन दिन तक पिशाच को जलाया नहीं गया तो वो कोबी की लाश से निकलकर किसी दूसरे में चला जाएगा। नहीं, ये भी तो हो सकता है कि पहले की तरह ये स्फटिक इस बार भी झूठा साबित हो, कोबी में रक्त पिशाच हो ही ना। नहीं बाबा, मुझे आपके इस स्फटिक पर भरोसा नहीं। पहले मुझे भरोसा दिलाएं, दूसरा स्फटिक लाएं, उस स्फटिक को कोबी से स्पर्श कराकर देखें। अगर वो तब भी लाल हो गया तो मैं मान लूंगी कि रक्त पिशाच कोबी में प्रवेश कर चुका है। फिर जो आप कहेंगे वो होने दूंगी। मुझे बताइए बाबा, कहाँ रखा है दूसरा स्फटिक? मैं लेकर आता हूँ। भेड़िया गया, जल्दी मुट्ठी में स्फटिक दबाए लौटा। बाबा, मैं स्फटिक ले आया। स्फटिक मुझे दो भेड़िया। भेड़िया ने मुट्ठी फौजो एवं जेन के आगे खोली तो दोनों को जैसे सांप डंक मार गया। ये क्या, ये तो पहले से लाल है। भेड़िया, ये लाल कब हुआ? जेन, बाबा, रक्त पिशाच कोबी में भी नहीं है, रक्त पिशाच मुझ में है। मेरे स्पर्श के साथ ही ये स्फटिक लाल हो गया था। नहीं नहीं।
ओह, पहली बार जब स्फटिक लाल हुआ था तो तुम वहां पर मौजूद थे, दूसरी बार भी तुम तुम यहाँ कोबी के साथ मौजूद थे। स्फटिक तुम्हारी वजह से लाल हो रहा था, पर मेरा ध्यान तुम्हारी तरफ ना गया। रक्त पिशाच तुम में कब प्रवेश कर गया भेड़िया? तपादी ने पहले मुझे कोबी द्वारा गुफा तोड़े जाने की खबर दी थी। उसकी छानबीन करने मैं वहां गया था। शायद तभी बाबा, शायद तभी वो रक्त पिशाच मुझमें प्रवेश कर गया होगा। कोबी को कुछ हो या भेड़िया को, मेरे लिए तो दोनों तरफ मौत है। सुबुक, भेड़िया, भेड़िया, क्या हुआ तुम्हें? आह, देर हो गई जेन, देर हो गई। आज दो दिनों से भेड़िया का खून अंदर ही अंदर चूस रहा है रक्त पिशाच। कमजोरी से चक्कर आया है इसे। रक्त पिशाच तीन दिनों में सारा रक्त चूस कर निकलता है और कल तीसरा दिन है, यानी कल भेड़िया के शरीर से वो किसी दूसरे शरीर में चला जाएगा। भेड़िया को जिंदा रखने की शर्त वही है, भेड़िया के मेल का खून, जो हमारे पास है नहीं, यानी भेड़िया की मौत तो निश्चित है। लेकिन अगर शैतान रक्त पिशाच निकल गया तो फिर दोबारा कोई मरेगा, ना जाने कितने लोग मरेंगे। तो क्या कहना चाहते हो तुम? भेड़िया का भी वही अंजाम जो हमने निर्दोष मंडी का किया, अब इसे Bachana muskil है। हक्की बक्की सी खड़ी थी जेन। फौजो विवश था, लाचार था। जेन, अब कुछ नहीं हो सकता, फैसला तुम पर है। भेड़िया होश में होता तो अपनी कुर्बानी दे देता। हो, होश में हूँ बाबा, अभी होश में हूँ। वही करूँ जो आपका दिल कहता है। इस इस पगली जेन की मत सुनना। होश खो बैठा भेड़िया। तब फौजों ने आदेश दिया, आ, इसकी यहीं पर चीता बना दो, जल्दी करो। जेन वहां खड़ी ना रही। कोई तो रास्ता होगा, कुछ तो कर सकती होंगी मैं उसे बचाने के लिए। भेड़िया की चिता सजने लगी। जल्दी करो, जल्दी करो, अपने हाथों से जलाना होगा तुम्हें। ये तो सोचा, ये तो ना सोचा था। भेड़िया का शरीर लकड़ियों पर रखकर बाकी लकड़ियां ऊपर से रखो। तैयार हो गई थी चिता। हे भगवान, कर कोई कमी, कर, कर कोई कर, करिश्मा, बचा इस फरिश्ते को, वरना सारा जंगल खून बहाएगा अपने आंसुओं के रूप में। पर अब उसे Bachana muskil था। जेन की उम्मीदें नहीं टूटी थी। अचानक उसमें रक्त का नया संचार हुआ था। ओह, भेड़िया बच सकता है, भेड़िया बच सकता है। एक रास्ता है मेरे पास उसे बचाने का। जब तक कोई और रास्ता ना सूझ जाए उस रक्त पिशाच को खत्म करने का, मुझे इसी रास्ते का प्रयोग करना होगा। और वो रास्ता बनाएगी ये जोंके। इन जोंकों को मैं कोबी के शरीर पर डाल दूंगी। पर कोबी के शरीर पर जोंके छोड़कर जेन आखिर करना क्या चाहती थी?
तैयार हो चुकी थी लगभग बेहोश हो चुके भेड़िया की चिता। फूजो का हृदय बहुत कठोर है सरदार जंगोली, वक्त पड़े तो वो अपना कलेजा काट कर भी जंगल पर कुर्बान कर सकता है। फूजो बाबा, भेड़िया के चिता को अग्नि तुम दोगे या मैं ही दूं? भेड़िया की चिता को अग्नि मैं दूंगा। ठहरो, भेड़िया को अग्नि की नहीं, इस खून की जरूरत है। क्या बकती हो, इसे खून पिलाकर नरभक्षी बनाओगी ताकि फिर से ये जिंदा होकर हम सबके खून से अपनी प्यास बुझाए। जेन, पागल हुई हो क्या? नहीं बाबा, ये खून भेड़िया की जान बचा सकता है, क्योंकि बकवास, पकड़ लो इसे, ये जो खून लाई है वो जमीन पर बहा दो, ये हमारा समय खराब कर रही है। खबरदार, किसी ने मेरी तरफ कदम बढ़ाया तो उसके लिए अच्छा ना होगा। ये पागल लड़की हम सबकी मौत का कारण बनना चाहती है। बाबा खच आ चीख तो पड़ी थी जेन, पर इस वक्त फूजो के घायल होने की भी उसकी परवाह ना की और भेड़िया की तरफ झपट पड़ी। इतने जुनूनी लोगों को समझाना मुश्किल है कि मैं क्या कर रही हूँ और ना ही इनकी समझ में आएगा। रोको इसे, जेन अपनी कर गुजरी। तबाही, बर्बादी सब इस लड़के के कारण होगा। स्तब्ध था फूजो। फूजो भी क्या करता, ना जाने क्या होने वाला था, मगर जो हुआ वो सबकी आंखों के सामने हुआ। क्रिया! सबकी आंखों ने पथराई सी अवस्था में देखा वो लोमहर्षक दृश्य। उफ, ये क्या, भेड़िया के मुंह से आग सी निकल रही है। ये आग रक्त पिशाच है, अब हमें कोई नहीं बचा सकता। आग धुएं में बदल गई। और जेन, मुझे अभी तक जलाया क्यों नहीं? एक मिनट, एक मिनट, मुझे लगता है भेड़िया के शरीर में समाया रक्त पिशाच जलकर राख हो गया है। जेन, किसका खून था वो? कोबी का बाबा, जिसे मैंने जोंक की मदद से निकाला था। भेड़िया और कोबी तो एक ही शरीर के दो हिस्से हैं, फिर उनका खून भी तो एक ही होना चाहिए। यही सोचकर मैंने तब तक भेड़िया को कोबी का रक्त पिलाने का निश्चय किया था, जब तक कि रक्त पिशाच से निपटने का कोई और रास्ता हम ना खोज लेते। कई चमत्कारी शक्तियों के स्वामी कोबी के खून के स्पर्श से रक्त पिशाच जलकर राख हो गया। ओह जेन, तुम्हारी दूर की सोच ने तो कमाल ही कर दिया। अब भेड़िया भी जिंदा रहेगा और जंगल भी।
हमें भी माफ कर दो, हम तुम्हें गलत समझे थे। इतना ही, इतना ही काफी है कि मुसीबत टल गई और भेड़िया तुम्हारी दी इस जिंदगी का कर्जदार हो गया जेन। ये कर्ज सूद सहित उस दिन चुकता होगा जिस दिन तुम पहले वाले भेड़िया बनकर मेरे गले में वरमाला, मेरे गले में वरमाला डालोगे। आएगा वो दिन भी आएगा जेन, और जल्दी आएगा। जेन की तरह हम भी सिर्फ उस दिन का इंतजार ही कर सकते हैं। इसी के साथ ये कहानी यहीं खत्म होती है। मिलेंगे एक और नई comics में, तब तक के लिए बाय। अगर वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और एक अच्छा सा कमेंट भी कर देना। Thank you very much video देखने के लिए।